इंडिया की मुमबाई से गोवा की कुरूश सीप जाणनी के बार में सब को पता है बट क्या आपको पता है, बांगलाधेस में भी ऐसे ही एक ब्यूटुबल कुरूश सीप जाननी होता है वॉल्ट लॉंगे सीविज क्वाक्स वज़न से बांगोद Subaru की लास्ट लैंड और ऐलंड San Martin किलें डॉंट्ट गेट कन्फूज़्जड, यह नौत अमेरिका की San Martin iLand नहीं है यह बांगा डेस की San Martin iLand स्वह टारी अनी टारी है जूरू करते हैं बांगलादस की फिप्ट एपिसोड, ब्यूटिफुल सेंड माटिन की जाननी के साथ। बांगलादस की सेंड माटिन जानने के लिए, नॉनमली दो जगा से कुरूस्तिक चलता है। नमबर वण, टेकनब जेटी घाटी, जो कॉक्स बजार मेरिन डाइप की एकदम लास्ट पॉइंट है, और सेगेंट कोक्स बजार की कस्तुरी घाट। कॉक्स बजार से टेकनब जेटी घाट की डिस्टन्स है एराउंड 80 की मी, जाने में टाइम लगता है दो घंट के आसपास। तो अगर आपका क्रूस बजाटी घाट की कॉक्स बजार की क्रूस बजार की डौछ से जोर्ने वाला है, तो आपको जल्दी से वोटेल से चेक आउट करके कॉक्स बजार की सोके उठे, फिर रेडी हुए और नीचे चले गए गोल्डेन हिल होटेल की लास्ट कॉम्प्रिमेंटरी बेक्फस्ट कांडिगे बेक्फस्ट करके हम लोग सामान फिक अप किये होटेल की चेक आउट की फार्मिलेटीस पूरे करके एक टुक टुक बुक कर लिए कॉक्सटुरिघाट जाने के लिए कॉक्सटुरिघाट की डिस्टेंस ओनली फोर और हापके मी है कॉक्सटुरिघाट की डॉल्फिन मूर से बट जल्दी जल्दी कॉक्सटुरिघाट पहुचने के चकर में हम लोग गलती से बिना निगोसियाट करके 200 बंगलादसी ठाका देकर टुक टुक बुक कर लिए तो श्रीप 15 बिनिट की जानने के लिए तो पॉज गया है कौक्स वाजर की जेठी घाट पर यहां साही सीप मिलेगा जस्ट यारपोट के बागल से आता है मुझे होटेल रूम से 200 रूपे देना पड़ा और अटो पकड़के थोड़ा भीडवट्टा वाला रास्ता है मैं दिखाता हूँ और आगे हम लोग का सीप खड़ा हुआ है जेठी काट पहुचके हम लोग अपना टिकेट सोग किया अंधीदे दिरे सीप के अंदर चले गाए इस दिन में बहुत खुशता क्योंकि लाइब में पहली बात समुंदर के उपर क्रूस सीप की जार्नी करने वाला हूँ कि अगा दो फाइनली चड़ गया है सीप पर सीप का नाहा में एंबी बारवाली अभी कॉक्स बजार से हम लोग जा रहे हैं सेंड मातिन जो बांगलादेस के अइलेंड है और ऑफ है बांगलादेस की लास्ट लैंड तो यह टीप अमेजिक होने बारा है से सेंड मातिन जाने में लग भग फांच गंटा लग जाएगा क्या काहूं एक अच्छा फील आ रहा है क्योंकि सीप में चाड़ के पांच गंटा जाननी करने वाला हूं ऐसा मेरे लाइब में पहली बार होने वाला है वाइदावे मैं ट्राय करता हूं कुछ सिनेमाटिक स जाने का और आने का, दोनों मिला के 3200, 3200 बंगलादेसी टाका पड़ा है, तो थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, पांच घंटे जाननी होने वाला है, तो इतना देर तो उपर ड्यू भी देखू या फिर खड़ा भी रहो तो ठकी जाओंगा, तो मैंने सोचा एक गंडा थोड़ा अच्छा नहीं है, और यहां पर क्या है, सीट अच्छा है, अच्छा है, बट भ्यू अच्छा नहीं है, इस सीप पे कैंटीन है, आप ब्रेक्फस्ट कर सकते हैं, चाय पी सकते हैं, पानी ले सकते हैं, सब कुछ, हम लोग कुछ दिर बात जाएंगे, कैंटीन में कुछ चा सीप है यह सीप में बहुत सारे सिटिंग टाइपस भी अबलेबल है जैसे कि पैनरोमा डेक, सांडेक, रिवारा डेक और टू टाइपस ऑप केविन, लाइक वान टीलक्स केविन और सेगन फैमिली बंकर केविन वास्रूम, कैंटीन, ओपन पेस यह सारे चीज़ अबलेबल है इवन ओपन स्पेस में हम लोग के टाइम पर बहुत सारे लोग मस्ती भी कर रहे थे गाना वनगा के अब इस वीडियो को बोरिंग नहीं बनाते है आप इसांग दूबलाल मुटत रहे शारे टाज़ छोग मस्ती भीज़ित । सो अभी टाइम हो रहा है तीन बज के पाच मिनिट और अभी तक हम लोग सेंड माटी नहीं पहुचे आधर रास्ता आने के बाद देखा मैंने पानी का कलर पुरा ब्लू हो गया है बहुत ही खुपसुरत लग रहा है और अंदर जो कांटीन में सारे चीज मिल रहा है जैसे की कोफी मिल रहा है 50 रूपिस में खाना 250 रूपिस में तो प्राइस बहुत ही ज्यादा है बोट के अंदर इसलिए अगर आपको एंजाइ करना है जन ओपेंडेक सीट इस बेटर अंदर वाला सीट आप बैठ सकते हैं अशी है बट भी अच्छा नहीं मिलेग आपको अभी दे सेंड माटिन पहुचने छे जास 30 बिंस पहले सुरू हुआ मेरे सीट जाननी की सब सब बेश्ट खोब सूरत पल क्योंकि सूबा से समुनदर के अंदर दूर दूर तक पानी देखने के लिए और कुछ नहीं था बट साड़नली हम लोग देखे एक एक करके सीट के चारो तरब सीगल्स आके घूमना स्टाट किया और आप मानोगी नहीं मेरे तरह पूरे सीट की सारे लोग ओपें डेक्स को चले आए सीगल्स को देखने के लिए इवेन बहुत सारे लोग कैंटीन से चीफ्स करितके सीगल्स को खाना के लिए रहा था तो अभी टाइम हुआ है लगभाग 4.45 अभी जाके हम लोग पहुंचे सेंट मार्टीन आइलेंड पर तो बहुत टाइम लग गया ऐसा तो साधे तीन बजे पहुंच जाना चाहिए था बाट अभी पांच बजने में दस मिनिट बाकिया से तब समेज ही पारे तो कितना ले लिए पुरा सीप का और मेरे पिछे है पुरा सेंट मार्टीन आइलेंड ये आइलेंड लगभाग 4 किलोमेटर के अंदर पढ़ता है जितना भी होटेल रिसोर्ट सब कुछ यहीं पर है इस 4 किलोमेटर के अंदर अग तो फाइनली सेंट मार्टीन पहुंचे नहीं लगभाग पंडावनील लग गया ठीक है बहुत ज़्यादा भी चलते रिसोर्ट की तरफ यहां पर बहुत बड़ा मार्केट है यहां पर बहुत सारे टुक टुक भी मिल रहेंगा आपको रिसोर्ट की तरफ जाने के लिए हम लोग प्री बुक करके आया थे कॉक्स वाजर से रिसोर्ट तो देखते हैं कैसा है रिसोर्ट आप लोग भी लेके जाते हैं ठीक है कर दिख कर लिया है कि वस्त हक्त्र इसमान होने के बाएंशां लोग एक टुक टुक बुक कर लिया है एक सर्बपर में पहुंच जाँ रहे है और जाके रिसोर्ट दिखा रहूं सो रिसर्ट आचुक है यह गेट है हम लोग अंदर आचुक है तरह है रेस्टूरेंट एंड सीविच और यह सारे जो मेरे पीछे देख रहे है आप यह सारे कॉटेज टाइप का रूम है तो मैं रूम में चेक इन करके आप लोगों को दिखाता हूं अच्छा ही है मुझे सब ट्राइब करेंगे सो रिसर्ट का रूम मिल गया है मैं अब लोगों को दिखाता हूं कैसा है हम लोग का जो रूम नंबर है 113 टिक है तो तीन जो रहने वाले मैं भी साल सोईकॉत तो कैसा है मैं दिखाता हूं रूम कुछ ऐसा है दिखने में दो गोईड है यहां पर एक बड़ा सा मेर भी दिया हुआ है और ओट्रॉप यहां पर हम लोग तो जाता सबन नीचे ही रखते हैं पड़र यूज नहीं होता है क्योंकि भूल जाते हैं तो वस्रूम में दिखा देता हूं कब लाइट जला तो वस्रूम भी साफ सुत्रा ही है आप लोग दिख वारे सो रूम तो आप लोगों में दिखा चुका हूं लेकिन बाहर अभी लाइट जल गया चारो ठीक है और उपर अभी शूरच के जो किरन है थोड़ा थोड़ा दिख रहा है फूरा रेट कलर चारो तरब तुलसी के हैं भी पीड़े यह बऐसे लगा मुझे फेसने के बाद हमलोग जाएंगे इस तरफ जो रिस्टूरेंट क्योंकि दस बचिछ हम्लों खाये टीक है उसके बाद खाना नहीं खाये खाना खाना के बाद जाएंगे भीच पर जाएंगेने एक्स्प्लूर करेंगे बीच को एंड साम को यहां पर जो सीवीज मार्केट होते हो वहां पर जाएंगे मचली ट्राइ करेंगे ठीक है बहुत कुछ करने बाले मतलब मैंजे में हूं में एक दम तो थोड़ा सा जस्ट मुह में पानी मानने के बाद मुतलब मुह हाथ धोके हम लोग खाना खाने के लिए इस तरह ए रेस्टोरेंट और यह भी पूरा रेस्टोरेंट है लेकिन वहां पर बहुत ज़दा वीड़े और सिभ हम लोग की नहीं है जो लांज नहीं किये ठीक है बहुत सारे लोग अभी आया है लांज करने के लिए जो भी हम लोग के साथ में खाना खाने तो आये लेकिन गाना बाज रहा है जोभी नट्वल के खुछी जब भी होगी गाना बार जिरह अच्छा लग रहा है लग रहा है कि इंडिया में कोई रिसाट में घूमना है एं बीच पर अंदमान अंदमान जैसा फील हो रहा है पानी का कलर भाई पुरा तो यहां का कुछ खाने ट्राइगारते हैं यहां पर जाधा तर फीस का आइटे में भर्ता टाइप का आईटे में फीस बर्ता लैंज कमें अगर उसके बाद एक घंड़ बाद जाएंगे पिस प्राई याचार शिप करने प्रिया तो लोग बढ़ गया है यहां पर तो खाना खाने के बाद हम लोग चले गया थे सेंड मार्टन की लोकाल मार्केट को एक्सप्पोर करने तो रिसोर्ड में खाना खाने के बाद हम लोग फ्रेस होके निकल चुकते थोड़ा सेंड माटिन के जो बाजार है इसको थोड़ा एक्सप्रोर करने के तो सबसे पहले हम लोग ट्राय करें यहां के यह है जैकरी पाउडर से बना स्नाक्स ज्यादा मिठानी है बहुत ही क्रांची है अच्छा लग रहा है मुझे अच्छा लगा मैं थोड़ा खरीट के घर भी लेके जाओं का स्नाक्स खाते-खाते मार्केट के अंदर में देग रहा है बहुत सारे दोकान है ड्राइफिस का मतलब क्या बोलू यहां पर इतना बड़ा बड़ा फीस है जो खरित के ले सकते है प्राइफिस यहां से ले जाना वड़िया हुआ बराइटी इस टाइप फीस है तेंट तो बहुत ज्यादा आ रहा है खाने का भी मन नहीं कर रहा है किकि ड्राइफिस का स्मेल बहुत ही रभानक जैसे लगता है मेरे बोटी है मुझे पसंद नहीं है सेंड मार्टिन मार्केट में सबी जिसका प्राइस एस कॉमपर्ट टु कॉक्स वजार और बंगलादेस की आधर पार्ट से थोड़ा हाई है क्योंकि यहां पर सारे सामन बाइस सीप लाया जाता है प्लकाता में तो रसरगॉला फिमा से वब लोको पता है तो डू दुझा में पुलकाता का रसरगॉला से आभी माने लिया च mình आगवा ठीक साट्न भलादेस की पहला रसरगॉला ठीक है और एक जो चीज लिए है मेरे यह है चूँ तो दिखने में तो बहुत स्वाधिस लग रहा है त्राइ करके देखते है क्वालिटी है अच्छा लगा मरेको बीस रुपे लिया रसागॉल्ण और चम चम का प्राइस भी 20 रुपे है चाना से बना हुआ है त्राइ करके देखते इसको भी अच्छा लगा शॉप्ट और मीठा बहुत ज्यादा नहीं है मतले बाप्राप अनल अच्छा लग रहा है तो मार्केट से बापस आ गया मेठाई तो बहुत बढ़िया था और लास्ट चार दिन से लगवक चार दिन से में कारेंसी जो भी है चेंज गया था छुपत करक चारी बंग्लादेशी जा किने इसे मानाच गिए ज्यासरे नेपाल में जाके आप लोको दिखा था कौनसा वाला नोट लुझए क्या है खीलिमिः नोट या निहें लेश्ट अ है यह थो नूट यह है 500श अ कका Snapchat collectively यह है 100 और गिये हैं पंचास टाका बांगलादास टाका और के हैं वी स किया है दस को यह हैंपाँश यह पांच रुपे का क्नध तावी जो हैं मैं इसी डिशुर्ट के अंदर ही जो रेस्ट्यूरेंट है वहाँ पर जो फिस कबाब होता है वो बनाने के लिए दिया है एंड चिकेन भी बनाने के लिए दिया है तो फिस बार्बीक्यू एंड चिकेन बार्बीक्यू यह दोनों ही आ गया है हम लोगों ने रूम में मगा लिया था क्योंकि और बाहर जाके खाने का मन नी कर रहा था कल सुभा जाके बीच Εक्सप्प्रोर करेंगे ये अगर आप एक किलो का फीस लेते थे तो इसका प्रास परता है एराउंड 1200 रूपे और अगर अगर आप एक पूरा चिकन लेते है तो इसका प्राइस पड़ता है 700 रूपीज तो हम लोगों ने क्या किया दो लेकपुस लिया है इसका प्राइस है 175 रूपीज करके तो पीस आप लोग देख पा रहे है इतना सा पीस है जाता बड़ा नहीं है और जो फीस है ये बहुत बड़ा है ठीक है ये लगभग बहुत भारी भी है 600 ग्राम का मैं उठा भी नहीं सकता ये दोनों में लगए टोटल एराउंड थाउजन रूपीज का प्राइस हुआ है तो ट्राइ करके देखते है इसको कैसा टेस्ट है अच्छा लग रहा है हमें सब फीस फ्राइ और खिस कारी खाये लेकिन कभी भी बार्बीक्यू नहीं टाय किया बहुत बढ़ी अरग रहा है और मसला मसला पुरा भारा हुआ है थोड़ा सा कैचाप देखे ट्राइ करके देखे ठीक है मज़ा आ गया तो मैं इस सेन्टमाटीन एपिसोड वान को आज के लिए एही पर खतम करता हूँ मुझे पता है आप लोग के पास बहुत सारे कोस्टन से लाइक फूट्स का प्राइस क्या है रूम का प्राइस क्या है कहां से रिसोट बुक करे डोन्ट वरी यह सारे चीज़ के फूल डिटेल्स मेरे बांगलादे स्टूर्ट प्लान बला वीडियो पर मिल जाएगा तो मिलते हैं सेन्टमाटीन की सेगेंड एपिसोड के साथ तब तक के लिए बाब बाई टेक क्यार धन्यवाद अगर वीडियो थोड़ा सावी अच्छा लगाए तो प्लीज साब्सक्राइब दा चैनल